हेलो एवरीवन, और आज की रेसिपी है ये दाल। बेसिकली मूंग दाल है जिस जो मैंने दो तीन दालें और मिला के बनाया है। बहुत ही यमी ये दाल लगती है, आप ये ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगा। इसके लिए शुरुआत करते हैं दालों को भिगोने से। मैंने यहाँ पे बहुत थोड़ा चना दाल लिया है, इसके बराबर ही मैं थोड़ा सा यहाँ पे मसूर दाल ले रही हूँ। बेसिकली ये मूंग दाल की रेसिपी है, बट मूंग की दाल का टेस्ट उतना ज़्यादा सबको पसंद नहीं आता है, इसलिए मैं इसमें ये दो दालें मिला रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ मूंग दाल से इसे बना सकते हैं। और ये सारी ही दालें अभी भिगा देना है आपको। दाल हमेशा कम से कम आधा घंटा भिगोने के बाद बनाया कीजिए, इससे वो बहुत जल्दी भी पक जाती हैं और आपके पेट पे लाइट भी रहती हैं। सारी दालें अच्छी तरह भीग चुकी हैं। इसके बाद मैंने इसे तीन चार पानी से धो लिया है और अभी इनको हम बॉईल करेंगे। तो बॉईल मैं इसको ओपन पैन में कर रही हूँ, आप चाहें तो इसको सीटी लगा सकते हो प्रेशर कुकर में। थोड़ा सा नमक, हल्दी और पानी के साथ मैं इसे बॉईल कर रही हूँ। जब आप ओपन पैन में दाल वगैरह बॉईल करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, बट इसका टेस्ट बहुत ही अलग लेवल का होता है। दाल अच्छी तरह उबल चुकी है, मैं इसे एक मिक्स दे रही हूँ। इसमें जो दो दालें हैं यानी कि मूंग और मसूर, उनको पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता। जो ये आपका चना दाल है ना, यही आपको चेक करना है, ये अच्छी तरह से गल जाए, इतनी देर आप इसे पका लीजिए। अच्छी तरह से यहाँ पे चना दाल तो पक चुकी है, तो दोनों दालें भी अच्छी तरह से पक चुकी होंगी। मैं अच्छी तरह से ये सारी चीज़ें मिक्स कर रही हूँ और इसके बाद ये जो उबली हुई दाल है इसको भी रखेंगे साइड में और इसका तड़का बनाना शुरू करेंगे। और यहाँ मैंने ले लिया कढ़ाई, कढ़ाई में डालिए थोड़ा सा ऑयल, फिर यहाँ पे डाला है मैंने जीरा, हींग। ये थोड़ी अच्छी तरह से भुन जाएंगे तो ऐड कीजिए इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज, थोड़ा बारीक काट कर अच्छी तरह से प्याज को थोड़ा भून लीजिए। आपको इसको बहुत लाल लाल नहीं भूनना है, थोड़ा सा भून ले और ऐड करें इसमें ग्रीन चिली, जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। इसको भी ज़रा सा भूनिए, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, ये मसाला हम बाद में थरली कुक करेंगे। फ़िलहाल चीज़ें बस थोड़ा सा भूनते जाइए, मिलाते जाइए। थोड़ी सी स्मेल चली जाएगी तो इसके बाद ऐड कर दीजिए इसमें दो कटे हुए टमाटर, बारीक काटे हैं मैंने टमाटर, और इनको भी अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए। टमाटर एकदम मशी हो जाए इतनी देर तक कुक नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा मिला दीजिए। और इसके बाद ऐड करेंगे हम मसाले। थोड़ा नमक मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ जिससे टमाटर जल्दी पक जाए। थोड़ा सा गरम मसाला मैंने पहले डाला था धनिया पाउडर, then लाल मिर्ची का पाउडर और then गरम मसाला। हल्दी नहीं डाला है क्योंकि हल्दी दाल को उबालते हुए ऐड किया था मैंने। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और अब आपको इसे पकाना है। इस मसाले को ढक्कन लगा दीजिए और पाँच एक मिनट हम इसे पकाएंगे। उससे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें हैंडफुल मेथी। आपके पास फ्रेश मेथी है तो फ्रेश मेथी डालिए, अदरवाइज़ आप इसमें थोड़ी कसूरी मेथी डालिएगा एक टेबलस्पून जैसा।
और ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। और अब जैसा मैंने बताया, ये टमाटर का जो मसाला है ये हमको कुक करना है। पाँच एक मिनट ढक्कन लगा के मैंने इसे कुक कर लिया है। टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं टच करने में, ऐसा ही मसाला चाहिए था। अब इसमें जो हमारी दाल है वो मैं ऐड करूँगी और इस वक्त इससे इतनी अच्छी खुशबू आ रही होती है ना, आप जब बनाइएगा ये दाल तब आप महसूस कीजिएगा इसकी खुशबू को। दाल मैंने इसमें ऐड कर दिया है और ये काफ़ी थिक है, तो इसको आप आपकी प्रेफरेंस के हिसाब से डाइल्यूट कर लीजिए। आप इसे राइस के साथ खाना चाहते हैं तो थोड़ा रनी रख सकते हैं, चपाती के साथ खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा थिक रखिएगा। बाकी आप, आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है, आप किस तरह की दाल पसंद करते हैं उस तरह आप इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हो। थोड़ा मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया और इसके बाद दाल को एक उबाल आने दीजिए। एक उबाल आप दाल को दे देंगे तो इससे जो इसके अंदर जो भी चीज़ें हमने ऐड की है ना एंड दाल इटसेल्फ, ये सारी वेल इनकॉर्पोरेट हो जाती है, एक अच्छा टेस्ट आ जाता है इसमें। देखिए एक उबाल आते आते इसका जो कोरमा है वो भी छूट गया है। बस मैंने गैस बंद कर दिया है, सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला दीजिए और ये हो गया है आपका बहुत ही टेस्टी, बहुत ही खुशबूदार दाल तैयार। बस फिनिश करेंगे थोड़े हरा धनिया के साथ। आप चाहें तो ज़रा नींबू का रस भी इसमें मिला सकते हो। मूंग की दाल is one of the tastiest dal, लेकिन बहुत कम पसंद की जाती है। जिन घरों में बनती है फ्रीक्वेंटली बनती है, बट ज़्यादातर लोग इसका थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग जो टेस्ट होता है उसकी वजह से उतना पसंद नहीं करते। इस तरह ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। Thank you for watching guys, take care, bye bye.